मंत्री रहे, यहाँ पे कांग्रेस भी चुनाव लड़ रही है, एक सीट पिछली बार अजय लल्लू ने निकालने का काम किया। इस पूरे सिनारियो को आप कैसे देखते हैं, क्योंकि छठे फेज से पहले के भी फेज हैं, उसमें अखिलेश यादव कह रहे हैं कि हमारी सत्ता एक तरीके से वापसी हम कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी का जो बुलडोजर है वो उनकी तरफ अब घूम जाएगा।
जनता ने जनता को निर्णय करना है, नेता क्या कह रहे हैं उसका मतलब नहीं है। एक तरफा मैंने पहले ही कहा, पश्चिम से लेके पूर्वांचल तक एक ही चीज है कि हर जगह कमल खिल रहा है।
प्रधानमंत्री ने एक जिक्र किया छुट्टा जानवरों को लेकर के, क्योंकि कई जगह अखिलेश यादव, बीएसपी, यहाँ तक कि प्रियंका गांधी वाड्रा जो हैं वो भी मुद्दा बना रही हैं, तो उसको लेकर के लगता है क्या इंपैक्ट पड़ेगा?
ऐसा है कि गरीबों की बात क्यों नहीं हो रही है? पंद्रह करोड़ लोगों को अनाज इस प्रदेश में मिल रहा है। बिजली कभी उत्तर प्रदेश में आती ही नहीं थी, आज गांव तक में 22 से 24 घंटे तक लाइट रह रही है। क्यों नहीं बड़ी परियोजनाएं की बात करते हैं? एम्स दिल्ली में हुआ करता था और 70 साल में आज तक एम्स पूर्वांचल में नहीं खुल पाया। फर्टिलाइजर प्लांट कई वर्षों तक, कई दशकों तक बंद रहा, उसको किसी ने खोलने का काम नहीं किया। क्यों नहीं किसान निधि योजना छोटे किसानों को पैसे देने का कार्य किसी सरकार ने नहीं किया? क्यों नहीं आ, मेडिकल में पाँच लाख तक गरीबों को राहत देने की बात हुई? क्यों नहीं श्रमिकों को पैसे देने की बात हुई? ये जो कल्याणकारी और बड़ी परियोजनाएं हैं, इस पर क्यों नहीं वार्ता ये लोग करते हैं? आ, क्योंकि उनके पास मुद्दे नहीं हैं, उनको आ, किसी न किसी तरह अपनी।
ठीक है, तो वोट कास्ट लगातार किया जा रहा है और सबसे सटीक, सबसे पहले बड़ी जानकारी जी।